taarak mehta ka ooltah chashmah इस show को shailesh Lodha ने क्यों छोड़ा? इस पर shailesh Lodha अब तक चुप थे, लेकिन फाइनली shailesh Lodha ने बता दिया है कि show को उन्होंने क्यों छोड़ा। और कहीं ना कहीं उनकी बातों से ये समझ आता है कि show के Producer असित मोदी की हेकड़ी की वजह से आर्टिस्ट इस show में नहीं रुक रहे हैं और वो धड़ल्ले से इस show को छोड़ रहे हैं। असित मोदी ने shailesh Lodha के जाने के बाद सबसे पहला काम ये किया कि उन्होंने shailesh Lodha को रिप्लेस करके सचिन श्रॉफ को कास्ट कर लिया, ये बताने के लिए कि तुम्हारे जाने से show को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक taarak mehta जाएगा तो दूसरा आएगा। लेकिन shailesh Lodha ने अपनी डिग्निटी बनाए रखी। बहुत कुछ कहा गया, बहुत कुछ सुना गया। फाइनली shailesh Lodha ने बताया कि आखिर इस show को उन्होंने क्यों छोड़ा। उनका कहना है कि Producer अपने आप को आर्टिस्ट से बड़ा मानने लगा था। एक Producer एक बिजनेसमैन होता है और एक बिजनेसमैन एक्टर को ओवर पावर नहीं कर सकता क्योंकि वो एक्टर के टैलेंट की कमाई खा रहा है। इसीलिए जब कोई Producer मुझे अपनी ताकत दिखाने की कोशिश करता है तो मैं इसकी भारी निंदा करता हूं और मैं इसके अगेंस्ट हूं। इस सिचुएशन का एग्जाम्पल shailesh Lodha ने यूं दिया कि देश के जो पब्लिशर्स हैं नामी, वो तो डायमंड की अंगूठी पहनते हैं, लेकिन जिन राइटर्स को अपनी किताबें पब्लिश करवानी होती है उन बेचारों को अपनी प्रॉपर्टी, अपना पैसा लगाना पड़ता है। जबकि सच बात तो ये है कि पब्लिशर जो है वो राइटर के टैलेंट का ही पैसा कमा रहा है और फिर जब वो राइटर की ही इज्जत नहीं करता है और उसके टैलेंट का पैसा खाने की कोशिश करता है तो फिर आवाज़ उठानी ज़रूरी है। और इसीलिए shailesh Lodha ने show को छोड़कर अपनी आवाज़ उठाई है कि तुम Producer होंगे लेकिन एक्टर से बड़े नहीं। shailesh Lodha के इस स्टेटमेंट के बाद लोगों की दो तरह की राय आई है, जहां लोगों का कहना है कि असित मोदी ने कुछ गलत नहीं किया, shailesh Lodha ने अगर show छोड़ा तो उसकी जगह तुरंत दूसरे एक्टर को कास्ट करके shailesh Lodha के एटीट्यूड को उन्होंने मात दी है। वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है कि shailesh Lodha ने बिल्कुल सही किया, असित मोदी का घमंड यूं ही ठिकाने आएगा। आप बताइए कि इस पूरे झगड़े में कौन सही है कौन गलत, shailesh Lodha या असित मोदी?